हेलो फ्रेंड्स, आपने आलू पोहे तो कई बार खाए होंगे, लेकिन आलू पोहे का नाश्ता कभी नहीं खाया होगा। ये नाश्ता सिर्फ सिंपल चीज़ों में बन के तैयार होता है और ये जितना जल्दी बन के तैयार होता है उतना खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए देर ना करते हुए जल्दी से शुरू करते इसे बनाना। नाश्ते को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कटोरी पोहा लिया है। इसे हम एक मिक्सी जार में डालकर इसका एक पाउडर बना के तैयार कर लेंगे। इन्हें हम ज़्यादा महीन नहीं पीसेंगे, थोड़ा सा दरदरा ही रखना है। पाउडर बनके तैयार है, इसे हम साइड में रखेंगे। अब मैंने यहाँ पे एक कच्चा आलू लिया है, इसे अच्छे से छीलकर और धो लिया है। इसे अब हमें कद्दूकस कर लेंगे। अगर आपके पास उबला हुआ आलू रखा है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हो। ग्रेट करने के बाद इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसे हम साइड में रख देंगे ताकि इसका जो सारा स्टार्च है वो निकल जाए। अब हम कढ़ाई में एक चम्मच तेल डालेंगे और उसमें एक चम्मच कच्चा जीरा डालेंगे और साथ में हम यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक काट के डालेंगे और एक टमाटर डाल देंगे काट के। प्याज और टमाटर को हम थोड़ी देर के लिए भून लेंगे ताकि इनका कच्चापन है वो दूर हो जाए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको याद दिला दूँ कि अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। प्याज टमाटर हमारे हल्के भून चुके हैं, इसमें हम एक कटोरी पानी डाल देंगे। इन्हें हम जब तक चलाएंगे जब तक कि पानी है हमारा हल्का गर्म नहीं हो जाता। इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे। एक चम्मच हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और आधा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे और स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे और ऊपर से हम हरा धनिया डाल देंगे। इससे हमारा जो नाश्ता है बहुत ही टेस्टी बनेगा। मसालों में हमारे अच्छे से उबाल आ चुका है। अब हमने जो आलू ग्रेट किए थे वो डाल देंगे। अगर आप इस जगह उबले हुए आलू का यूज़ कर रहे हो तो आपको आलू पानी में नहीं डालना है। अब हमें गैस की फ्लेम को मीडियम रखना है और मीडियम फ्लेम पर ही हम आलू के लच्छों को अच्छे से पकने देंगे। आलू को पकते हुए 2 मिनट हो जाए तब हमने जो पोहा का पाउडर बनाया था वो डाल देंगे और साथ में हम यहाँ पे आधी कटोरी सूजी ऐड कर देंगे। सूजी और पोहा को पानी में डालते ही ये सारे पानी को सोखने लगेगी। यहाँ पर हमें मीडियम फ्लेम पर इन्हें लगातार चलाते हुए इन्हें एक डो के फॉर्म में लेके आ जाएंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपने आलू पोहे का नाश्ता इस तरह से नहीं बनाया हो तो एक बार ज़रूर से ट्राई करना, ये आपको खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। और एक बार इसे आप बना लोगे तो आप सिंपल पोहे बनाना भूल ही जाओगे और हमेशा इसे ही बनाओगे। डो हमारा बनके तैयार हो चुका है। इसी स्टेज पे हम गैस को बंद कर देंगे। अब हम क्या करेंगे कि किचन टॉप पर ही इस सारे डो को तेल लगाकर निकाल लेंगे। आप चाहो तो इन्हें एक प्लेट में भी निकाल सकते हो। सारे डो को निकालने के बाद इसे हम अच्छे से सेट कर देंगे। तो यहाँ पे हमें ऐसा चौकोर शेप बना के तैयार करना है। आप चाहो तो इसका गोल शेप भी बना सकते हो और छोटी-छोटी पूड़ियाँ बना के भी फ्राई कर सकते हो। अच्छे से फैलाने के बाद इसके अब हम पीस कट कर देंगे। आप आपके हिसाब से छोटे बड़े पीस इसके कट कर सकते हो।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि अगर आप उबले हुए आलू का यूज़ कर रहे हो तो उसे आप पानी में ना डालें। जब आपका डो बन के तैयार हो जाए तब आप आलू का यूज़ कर सकते हो। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने इस तरह से इसके पीस कट कर लिए हैं। अगर आप इन्हें चाहो तो फ्रिज में बना के भी रख सकते हो और जब आपका मन करे तब आप इन्हें शेलो फ्राई करके खा सकते हो। इन्हें आप एक बार बना लो और सप्ते भर तक स्टोर रख सकते हो। गैस पर हम कढ़ाई रखेंगे और उसमें हम एक बड़े चम्मच तेल को गर्म करेंगे और जैसे ही हमारा तेल गर्म हो उसके अंदर हम ये पीस फ्राई कर देंगे। इन्हें हम डालते ही नहीं पलटाएँगे जब तक ये एक साइड से अच्छे से सीख नहीं जाते तब हम इन्हें पलट लेंगे। और हमें यहाँ पे गैस की फ्लेम को हाई रखना है और हाई फ्लेम पर इन्हें उलटते पलटते हुए अच्छे से क्रिस्पी होने देंगे। इन्हें फ्राई होने में सिर्फ़ दो मिनट का टाइम लगता है, ये बन के तैयार है। इसी तरह से हम सारा नाश्ता बना के तैयार कर लेंगे। आप चाहो तो इस नाश्ते को डीप फ्राई भी कर सकते हो, लेकिन आज हमने इन्हें शेलो फ्राई किया है। ये शेलो फ्राई में भी बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है। तो फ्रेंड्स, आपने देखा ही होगा कि ये जल्दी बनने वाला नाश्ता है और बहुत ही कम सामान में बन के तैयार हो जाता है। तो ये हमारा आलू पोहे का नाश्ता बनके तैयार हो चुका है। इन्हें खाने के लिए हमें किसी भी सोच, किसी चटनी की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ये ऐसे ही खाओ, बहुत ही टेस्टी लगता है और ऊपर से जितना क्रिस्पी बना है, अंदर से उतना ही सॉफ्ट बन के तैयार हुआ है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको आज की मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching.